Comes to our channel let's discuss. दोस्तों आज हम class 6, 7th, 8th का जो वर्कशीट नंबर 34 है उसे आज हम करने जा रहे हैं। और आज है डेट 13 अगस्त 2020 और आपका ये चैप्टर है सूक्ष्म जीव। तो इसका मैंने आंसर भी अटैच कर दिया है दोस्तों, आप आंसर लिख सकते हैं। तो आइए इसे पढ़ते हैं, सूक्ष्म जीव होता क्या है। सूक्ष्म जीव दोस्तों ना दिखने वाले सूक्ष्म जीव है जो हमारे चारों ओर बहुत अधिक संख्या में पाए जाते हैं। मतलब सूक्ष्म जीव हम अपने नंगे आंखों से नहीं देख सकते हैं, खुले आंखों से नहीं देख सकते, बट हमारे चारों ओर हर जगह प्रेजेंट होता है। आइए हम अपने दैनिक जीवन के कुछ अनुभवों का प्रेक्षण करें। तो दोस्तों कुछ अनुभव है दैनिक जीवन में। सूरज को जुकाम और बहती नाक के साथ स्कूल आया और आपके सामने तेजी से छींका और आपको अगले दिन ही जुकाम हो गया। क्वेश्चन नंबर बी एक समस्या वन का बी है, आपको जुकाम हुआ इसके लिए सूरज किस प्रकार जिम्मेदार है। उसका समस्या दूसरा है, राधिका ने एक कटोरे दूध में लिया और उसे दही बनाने के लिए उसमें एक चम्मच दही मिलाकर रात भर के लिए छोड़ दिया। उसने दूध में दही क्यों डाला? तो आइए दोस्तों इसका आंसर हम देखते हैं। हमने आंसर लिखा है और बेहतर तरीके से, और आप इसे लिख सकते हैं और अपने टीचर को भेज सकते हैं। सूरज जुकाम और बहती नाक के साथ स्कूल आया और आपके सामने तेजी से छींका, आपको अगले दिन जुकाम हो गया। क्यों? क्योंकि सूरज के छींकने से उसके मुंह में से कुछ बूंदें हवा में चली गई और फिर हवा से मुझ तक पहुंचने में से सूक्ष्म जीव मेरे अंदर चले गए चले गए जिससे चलेंगे जिससे मुझे भी जुकाम हो जाएगा। तो ये है समस्या वन का आंसर दोस्तों। अभी आपको जुकाम हुआ इसके लिए सूरज किस प्रकार से जिम्मेदार है? तो सूरज इस प्रकार जिम्मेदार है कि उसने जुकाम और बहती नाक के साथ स्कूल आया और सूरज की कक्षा में छींकने से की वजह से हमें जुकाम हो गया। समस्या दो है दोस्तों, राधिका ने अपने कटोरे में दूध लिया और उसे दही बनाने के लिए उसमें एक चम्मच दही मिलाकर रात भर के लिए छोड़ दिया। उसने दूध में दही क्यों मिलाया? उत्तर है दोस्तों, दूध में दही मिलाने से लैक्टिक एसिड और बैक्टीरिया कैस कैसिड के बीच रासायनिक प्रक्रिया होता है। यह बैक्टीरिया दूध को दही में बदल देता है। जब दूध हल्का गर्म रहे और उसमें कुछ दही मिलाया जाता है तो दही का लैक्टोबैसिलस लैक्टोबैसिलस गुणक दूध में बहुत तेज़ी से बढ़ता है और इस तरह दूध दही में बदल जाता है, जिससे किण्वन प्रक्रिया कहते हैं। धन्यवाद दोस्तों, ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस में है उसे दबाइए ताकि मैं आपको हर एक वीडियो का अपडेट आपको मिल सके। Thank you.